तो भैया सीधी सी बात है, अगर ट्रांसपोर्ट कंपनी को अपने पैसे बचाने हैं ना तो रनिंग कॉस्ट करनी पड़ेगी कम। अब रनिंग कॉस्ट तो कम हो नहीं सकती क्योंकि डीजल भाई साहब इतना महंगा हो रहा है, आसमान छू रहा है। और दूसरी बात भैया अपने एनवायरनमेंट को भी नुकसान पहुंच रहा है, पॉल्यूशन इतना ज़्यादा बढ़ रहा है। तो यहाँ पर जो है माननीय नितिन जी गडकरी अपने रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर जी के विजन के ऊपर काम करके अशोक लेलैंड ने निकाल दिया है अपना AVTR प्लेटफॉर्म के ऊपर Ashok Leyland 1922 truck. अब ये जो है एलएनजी और सीएनजी दोनों से कंबाइंडली चलता है। ये जो आप देख पा रहे हो मेरे सामने एलएनजी लिखा हुआ है, तो ये एलएनजी होता क्या है आखिर वो चीज़ समझ लेते हैं भैया। तो जो भैया मीथेन नाम की गैस आती है, जो अपनी नेचुरल गैस होती है, उसको कंप्रेस कर देते हैं। जो पीछे आप इसके अभी चलूँगा आपको लेकर, तो बड़ा सारा ड्रम जो लगा हुआ है वो आपको दिखाऊंगा, जिसके अंदर जो है मीथेन रहती है और वो कंप्रेस होकर गाड़ी को जो है एनर्जी देती है। कंप्रेस बन के जो है कंबशन क्रिएट होता है, जो अपनी गाड़ी को जो है यहाँ पर पावर देता है चलने के लिए। इसके अंदर जो इंजन लगा हुआ है वो एलएनजी और सीएनजी दोनों सपोर्ट करता है और दो सौ पचानवे हॉर्स पावर जनरेट करता है, साथ ही साथ 1200 न्यूटन मीटर का टॉर्क, 9 स्पीड गियरबॉक्स आपको इसके अंदर मिलने वाला है। और ये जो आप पूरा देख पा रहे हो बड़ा सारा ड्रम, ये क्रायोजेनिक टैंक आपको इसमें मिलता है, जिसके अंदर कैपेसिटी जो है एलएनजी डालने की वो 990 लीटर की आपको मिलती है, यानी कि इतना बड़ा हो जाता है भाई। उसी के साथ आपको 160 लीटर की सीएनजी टैंक की भी कैपेसिटी मिल जाती है, वो भी दिखाऊंगा कहाँ पर लगे हुए हैं। लेकिन आपको बताऊँ तो भाई पूरा एचएसएस फ्रेम के ऊपर ये पूरी गाड़ी बनी हुई है और ऑल ओवर जो आप पार्ट शेयरिंग यहाँ पर देख पा रहे हो डीजल ट्रक वाली आपको मिलने वाली है। सेम आपको वही टायर देखने को मिलने वाले हैं जो डीजल ट्रक में अपन ने देखे थे, दो सौ पचानवे अस्सी साढ़े बाईस का प्रोफाइल आपको मिल जाएगा। अपोलो का टायर आपको मिलता है, काफ़ी बढ़िया जो है टायर के एकदम यहाँ पर साइज़ वगैरह देखने को मिल जाती है। पूरा वही सेम डाला वगैरह आपको देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर सेम वही पीछे हुक आपको मिल जाएगा, हिंदुजा ग्रुप की बैजिंग आपको इसके अंदर मिल जाती है। अशोक लेलैंड का ये पहला ट्रक है भाई जो आपको एलएनजी के अंदर देखने को मिल जाता है, नहीं तो इससे पहले और कोई ट्रक अभी तक लॉन्च नहीं हुआ है। और उसी के साथ मैं बता दूँ भाई, ये जो है जिस फ्रेम के ऊपर बना हुआ है EVTR platform, उस पर ऑलरेडी सवा दो लाख ट्रक जो है आराम से बढ़िया तरीके से काम कर रहे हैं और डीजल के ट्रक जो है ऑलरेडी काम कर रहे हैं। और उसके बाद में जो है यहाँ पर अब एलएनजी और सीएनजी के अंदर अपन को देखने को मिल जाते हैं। ये जो है आपको सीएनजी के टैंक मिल जाते हैं, चार टैंक आपको मिलते हैं भाई साहब, और 160 लीटर की इनकी कैपेसिटी है। एलएनजी वगैरह कभी ख़त्म हो जाए आपका तो आप सीएनजी पे भी ट्रक चला सकते हो, तो उसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। इसके वॉल्व यहाँ पर आपको मिल जाएंगे और पूरा जो है आपको इसके अंदर जो टेम्परेचर रहता है वो माइनस एक सौ इकसठ डिग्री सेल्सियस का जो है यहाँ पर टेम्परेचर रहता है। यहाँ पर पचपन बत्तीस ए एन की बैजिंग आपको मिल जाएगी। ओवरऑल अशोक लेलैंड की बैजिंग आपको फ्रंट के अंदर यहाँ पर मिल जाती है। और जो कैबिन है एकदम मॉडिफाई हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात उसमें नहीं है। आपको ऐसे कुछ यहाँ पर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, आपके पास रिफ्लेक्टर इंडिकेटर हो जाते हैं। मेरे हिसाब से थोड़ी सी ये जो है लाइट थोड़ी और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, लेकिन आप अपने भाई आफ्टर मार्केट लगवा ही लेते हैं। इस ट्रक की खासियत ये है कि एलएनजी का होने के बाद भी इसका कैबिन, सस्पेंशन, इंजन और डेक लेंथ वगैरह सब कुछ आप मॉडिफाई करा सकते हो। और fully floating reduction hypoid axle आपको इसके अंदर जो है देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ फ्रंट के जो सस्पेंशन है वो आपके पास पैराबॉलिक सस्पेंशन फ्रंट के अंदर देखने को मिल जाते हैं। और एयर डुअल लाइन ब्रेक्स आपको इस गाड़ी के अंदर देखने को मिल जाते हैं। जो टॉप स्पीड आपको इस गाड़ी के अंदर मिल जाती है L N G C N G वगैरह लगाने के बाद में आपको अगर ऐसा लगे कि यार पिकअप में प्रॉब्लम आएगी, गाड़ी भागेगी नहीं, तो ऐसी बात नहीं है भाई। 80 किलोमीटर प्रति घंटे की आप टॉप स्पीड इस गाड़ी में लगा सकते हो। अभी गाड़ी जो है लॉक है, लेकिन आपको बता दूं इंटीरियर के अंदर जो फंक्शन मिलते हैं, सस्पेंशन वाली सीट्स आपको मिल जाती है, आपका स्टीयरिंग व्हील एडजस्टमेंट आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। और अगर इस ट्रक को देख के आपको ऐसा लगे कि यार क्या गारंटी है ये ट्रक रिलायबल निकलेगा और हम पैसे इतने लगा भी लें और फिर आए दिन हमारा ट्रक खड़ा हो जाए भाई, तो आपको एक चीज़ बताता हूँ भाई, महानगर गैस ने जो है इसका ऑर्डर दिया है और उनको डिलीवरी मिल चुकी है और वो लोग आराम से यूज़ कर रहे हैं। तो अगर मार्केट के अंदर इतने बड़ी बड़ी कंपनियाँ इनके ऊपर ट्रस्ट दिखा सकती है तो फिर भाई कोई दिक्कत वाली बात लेने में अपने लिए नहीं है। और भैया वहीं पर बात कर ले प्राइसिंग की, तो लगभग अस्सी से पचासी लाख रुपए के आसपास आपको देखने को मिल सकता है विद पासिंग, यानी कि पासिंग वगैरह उसमें हो गई, टैक्स वगैरह सब कुछ उसमें इंक्लूड हो गया। तो ये बात है। अब नॉर्मल ट्रक भी लेने जाओगे तो पैंसठ से सत्तर लाख रुपए के आसपास तो पड़ ही जाएगा ना भाई, तो ये थोड़ा सा अस्सी से पचासी के लगभग का पड़ जाता है। दूसरी बात आपको बताऊँ, एलएनजी का जो ट्रक है, अब अभी देखने में तो इतने ज़्यादा तो ट्रक अवेलेबल नहीं है और अशोक लेलैंड ने इसको बनाया है, तो आपको सर्विस वगैरह सारी अशोक लेलैंड वाली बढ़िया देखने को मिल जाती है, उसमें कोई परेशानी आपको आने नहीं वाली। तीसरी चीज़ ये है कि इस चीज़ में कोई ऐसा कुछ ऐसा स्पेशल मैकेनिज्म नहीं है जिस चीज़ का काम हो नहीं सकता या फिर कोई यूनिक ही चीज़ इसके अंदर लगी हुई हो। ये जो आप ट्रक मेरे सामने देख रहे हो, ये वैसे आना तो दूसरे प्लेटफॉर्म पे चाहिए था, लेकिन अशोक लेलैंड ने इसको इसी प्लेटफॉर्म पे इसलिए निकाला जिससे एक भरोसा जीता जा सके कि यार भाई ऑलरेडी ऐसे ट्रक जो है मार्केट में अवेलेबल हैं जिसमें सेम डीजल वाले ट्रक के अंदर जो जो चीज़ें लगती है वो सारी पार्ट शेयरिंग हो रखी है। तो ऑर्डिनरी जो डीजल वाले ट्रक अशोक लेलैंड के आपने देखे हैं, सेम उसी से पूरी पार्ट शेयरिंग इसके अंदर है। और एलएनजी वाले ट्रक अगर आप अगर आज की तारीख में लेते हो तो अभी इतनी ज़्यादा अवेलेबल एलएनजी है नहीं है। देखो ये सारी स्पेसिफिकेशंस जो है, टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस सब इसके ऊपर लिखी हुई है और आप इस बार कोड को स्कैन करके उसमें देख भी सकते हो और हमारा चैनल भी जो है सब्सक्राइब कर सकते हो, जो बिल्कुल मुफ्त है और आपको सारी जानकारी ऑटोमोबाइल से रिलेटेड आपको मिलती रहेगी। और अभी देखा जाए तो एलएनजी का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इतना ज़्यादा डेवलप नहीं हो जितना ईजिली आपको सीएनजी वगैरह मिल जाता है। सीएनजी भी चलो छोड़ो, डीजल जितना ईजिली आपको मिल जाता है, उसके बाद में जो सीएनजी आपको ईजिली मिल जाता है, इतना ईजिली आपको एलएनजी अभी अवेलेबल नहीं है मार्केट के अंदर। तो लेना तो अभी तो मेरे ख्याल से तो यार थोड़ा सा रिस्की काम हो जाएगा, अगर आप ले लोगे तो क्या पता आपको कहीं एलएनजी स्टेशन मिले ना मिले, तो वो सारी चीज़ें हैं। दूसरी बात यह है कि अगर इसके रीसेल की बात करें तो अभी प्रॉपरली सेल ही नहीं हुआ, इसके रीसेल की क्या बात करेंगे भाई। तो पहले अगर प्रॉपरली सेल हो जाए फिर लोगों का रिस्पॉन्स कैसा रहता है, उसके बाद में रीसेल का एक फैक्टर रहेगा। बाकी मैं आपको बता दूं भाई, उन्नीस टन जो है ग्रॉस वेट खींचने के बिल्कुल ये कैपेबल है ये गाड़ी, तो उसमें कोई परेशानी वाली बात आपको आने नहीं वाली। बढ़िया तरीके से जान वगैरह तो पूरी है, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई। और जो technology है ये भी रिलायबल है, तो आपको उससे रिलायबिलिटी के रिगार्डिंग भी कोई इशू इसके अंदर नहीं आने वाला। बाकी भैया इस वीडियो में इतना ही था। अगर वीडियो यहाँ तक देख लियो तो प्लीज़ कर दीजिएगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी ऐसी वीडियो में, और ऐसे ज्ञान के लिए हमारा चैनल फॉलो कर लीजिए जिससे आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो है मिलती रहे। बाकी बताऊँ भाई, इस सेगमेंट के अंदर अशोक लेलैंड ने तो एलएनजी ट्रक के अंदर बाजी मार ली, लेकिन टाटा भी नहीं हटेगा पीछे। टाटा का भी ट्रक जो है बहुत जल्दी अपन को एलएनजी सीएनजी के अंदर देखने को मिलने वाला है, तो उसके लिए भी बने रहिए।